सो हलो गाईस विलकम बैक टो एडियो चैनल और मैं आपलो का दोस्ट चैनल का उस्ट फ्रांतोस तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने हो लोग गाईस कि जो अपनी इंडियन गौवर्मेंट है उन्होंने पबजी मुबाल इंडिया को वापस से अन्बैन करने का डिस होने वाला है और अब एक नया रूमल आज भी निकल करके आया है और कभ गेम फानल रिलीज होगा यह सारी बातों को हम लोगा आख साइड में रखते हैं सबसे बड़ी जो में बात हैं इंडियन गौवर्मेंट की उसको ले करके इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो फू जो है वो complete news बताने जारो दोस्तों ठीके तो देखो यार वीडियो बहुत ज़्यादा important है कमाल का है और आप लोग पूरा end तक के ज़रू से देखते रहे ना जल्दी से कर दो वीडियो को like और चैनले के अपन नहीं हूँ तो अब बिग येपी सब्स्राइब करके बेल पर अंदर clearly बता देता हूँ कि PUBG Mobile India सिर्फ 100% ही नहीं 1000% जो है आप लोगो देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यानि के अन्बैन होना ही होना है उसको ऐसा होगा नहीं कि इंडियन गवर्मेंट ने अलाव नहीं इच कर रही है वो और गेम आप लोगो देखने के लिए नहीं मि दिया हुए तो दोस्तों देखों यहां पर जो न अब भी भी मैं आप लोगो लेटेस निउस बता रहा हूँ यहां पर यह जो गवर्मेंट है दोस्तों इन्हों ने अब भी यानि के आज भी जो वो गेम को पर्मेशन नहीं दी हुए वापस से अन्बैन करने के लिए आप अब लोगों यहां पर जो वो टेंशन लेना नहीं है क्योंकि यह जो न्यू्स है दोस्तों यह अभी फिला लेटेस के अंदर चल रहे है लेकिन आगे चेंजोगी कैसे चेंजोगी वो भी बताते हूं मैं आप लोगो English 국という और जोर समय अलाव नहीं किया हुआ है अभी भी गेम को unban करने के लिए ठीक है आप यहाँ पर दोस्तों जो अपनी इंडियन गवर्मेंट है जैसे के मैं बात कर रहूँ है यहाँ पर Ministry of Electronics and Information Technology की और यही पूरा जो गवर्मेंट का फुल फॉर्म है तो दोस्तों इन्हों ने बैन जो लगाया था PUBG मुबायल को वो इस पर से लगाया था अंडर सेक्शन 69A of Information Technology Act के तो उन्होंने वो गेम को बैन किया था दोस्तों और उसके साथ में 180 अप्लेकेशन में यहाँ पर बैन किये थे और बैन इस पर से किये थे प्लस जो वो डेटा यहाँ पर स्टोल हो सकता था तो यह सारी जो चीज़े है उसको देखते हुए उन्होंने यहाँ पर यह सेक्शन के तहरे जो वो गेम को बैन किया था दोस्तों अब यहाँ पर गॉवर्मेंट का क्या रूल है कि यह जो पप जी मुबाल इंडिया जो अभी देखने के लिए आप लोगो मिल रहा है सब जगा के नया वर्जन आने वाला है इंडिया के लिए बन रहा है और जो वो थाउजन मिलियन डॉलार स्वरी थाउजन बोल रहा है हंडेड मिलियन डॉलर का जो इनमेस्मेंट करके गेम को जो पर पर जी मुबाल इंडिया के अंदर तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग बता दूँ चाइना के साथ में कोई तो link नहीं है जो आप लोग खेल रहे हो game को उसमें आपकी जो personal information है वो secured है या नहीं जो आपका पूरा data है वो secured है या नहीं तो यह जितनी चीज़े हैं मतलब कि जो ministry अपनी यही इनों नहीं जो ban लगाया था game को यही पूरा game को वापस से चेक करेगी और उसके बाद में official confirmation यह लोग देंगे के भई हाँ यह जो game है इसको आप unban करने के लिए पूरी तरीके से ready है कोई भी problem आप यहाँ पर होगा नहीं अपने इंडिया country को ले करके ठीक है यह पूरा official confirmation आने के बाद में जो game है वो आप लोग को देखने के लिए मिलेगा दोस्तो फ्ले स्टोर के उपर गाईस ओके तो अब यहाँ पर सवाल यह निकल करके आते कि यह जो काम है सारा यह कब होगा तो दोस्तो अभी फिलाल के लिए तो government ने अलाओ नहीं किया है लेकिन वो लोग game को जो चेक करेंगे दोस्तो और यह पूरा काम होते होते आप लोग को वेट करना पड़ेगा नोवेंबर के एंड तक के उसके बाद में official confirmation निकल करके आएगा दोस्तो और गेम आप लोग को जो लास्ट ली में अगर बोदू यहाँ तो नोवेंबर एंड से लेकर के आप लोग को डिसेंबर के अरली के अंदर यह सारा कुछ हो जाएका पूरा तरीके से काम और उसके बाद में पबजी मोबाल इंडिया आप लोग को जो प्लेय स्टोर के पर देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों ठीक है तो यह मैंने यह यह जो पबजी ओंपाल इंडिया ओरिजिनल जो गेम है और जो पबजी लाइट है वो भी इसके साथ में अन्माइन होगा या नहीं होगा क्योंके भाई लाइट वर्जन भी बहुत लोग यहां पर खिलते हैं जिनके लो एंड डिवाइसेस है वो लोग भी काफी ददा गे डेवलपपर यह लोग अन्बैन करने वाले पबजी को मतलब के काफटन की तरफ से आपको गेम देखने के लिए मिलेगा प्लेस्टोर के उपर यही जाधा करके जो यहां पर फिक्स कर रहे हैं दोस्तों दूसरी बात यहां पर निकल कर क्या आती है दोस्तों ट्रेलर की तो प्रॉंटन है और एक और भी है मेरको नाम अभी याद नहीं उनका तो वह तीनों है और बाहर से अरशर पारसी आएंगे और उनको तीनों को बोलेंगे कि घर में क्या कर रहे हैं बाहर निकलो आपका गेम चालू हो चुका है तो दोस्तों यह पूरा कंसर्प यहां पर ट्र यहां पर लॉंच आपर खिया गया है दोस्तों लेकिन इसके उपर आप अगर आप लोग जाते हो तो वह आप लोगों को फेस्बुक के उपर डारेक्ली आप लोग को बेच देगा यानि कि अब भी प्लेस्टोर के उपर तो गेम अवेलेबल है नहीं तो इस पर से तो प्ल प्लेस्टोर के उपर गेम अवेलेबल हो जाएगा तो आप लोग दोनों ही जगे से यानि कि यहां से भी और डारेक्ली प्लेस्टोर से भी जाकर के गेम को यहां पर डाउनलोड कर पाएंगे तो यह काफी दाद अच्छी बात है आज निकल कर आईए कि जो वेबसाइट है उसके उपर जो इन्होंने डाउनलोड लिंक प्रोवाइट कर दिया आप लोगो अब दोस्तों जो फाइनल निउस यहां पर निकल करके आईए वो एक तरीके से रूमर्ड है वो मैं आप लोगो बता देता हूँ चलो वीडियो के अंदर वो यह है दोस्तों कि ऐसा बताया और डिसेंबर का अर्ली तक के वेट करना पड़ेगा उसके बाद ही मेरको तो लगता है दोस्तों कि गेम का यहां पर जो हो निकल करके प्लेस्टोर के उपर यहां पर आएगा दोस्तों तो यह एक तरीके से रूमर्ड ही बन करके रहे जाएगा जो भी आज चल रहे है कि 20 चल बर को गेम आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा इंडिया के अंदर तो यह सा नहीं होने माला दोस्तों ओके तो दोस्तों फाइनली इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को फूल इंफोर्मेशन बता दिया पबजी वोब इंडिया की और गवर्मेंट और अफ इ झाल झाल